शैतान कालिया शेर का कहर और सफेद शेर का पुनर्जन्म। कालिया नाम का शैतानी शेर गब्बर नाम के शेर से जादुई मनी के लिए लड़ाई कर रहा था। जादुई मनी का पता सिर्फ गब्बर के पास था, लेकिन उसने जब पता बताने के लिए मना किया तो कालिया गब्बर को वो मारने लगा। इस लड़ाई में गब्बर काफी घायल हो चुका था। गब्बर नीचे गिर जाता है। तब उसे उठाते हुए सफेद शेर कहता है, उठो दोस्त, मैं तुम्हारा दोस्त हूं सिम्बा, तुम ठीक तो हो ना? हम दोनों मिलकर इस कालिया को मार देंगे। उस सफेद शेर का नाम सिम्बा था। सफेद शेर और गब्बर मिलकर दोनों भी कालिया को खूब मारते हैं। तब कालिया जान बचाने के लिए भाग जाता है। गब्बर सिम्बा को ठीक से देखता है तो वो उसे देखते ही रह जाता है, जैसे मानो कि वो उसे जानता हो। तभी सिम्बा कहता है, अरे क्या हुआ दोस्त, तुम मुझे ऐसे क्यों देख रहे हो? चलो मैं चलता हूं, तुम फिलहाल अपना ध्यान रखना। गब्बर के कुछ ना कहने से सिम्बा वहां से चला जाता है। उधर कालिया अपनी गुफा में आता है और वो अपने आप से कहता है, अरे वो सफेद शेर कुछ जाना पहचाना सा लग रहा था। अगर मैं गलत नहीं तो वो शेर वही शेर है जिसे कई सालों पहले गब्बर ने मारा था। जी हाँ, दरअसल कुछ सालों पहले जादुई मनी की रखवाली सिम्बा ही करता था। गब्बर उस वक्त जादुई मनी के लालच में था, इसलिए गब्बर ने सिम्बा को मारकर जादुई मनी हासिल किया था और अब उसी मनी को कालिया पाना चाहता था। तब कालिया कहता है, लगता है उस सिम्बा का पुनर्जन्म हुआ है, पर मुझे इस बात का फायदा उठाना होगा। उसे उसके पिछले जन्म की बात बताकर उसे गब्बर के ही खिलाफ भड़काना होगा। ये सोचकर कालिया तुरंत सिम्बा के पास जाता है और उसे सारी सच्चाई बता देता है। अरे सिम्बा, वो जादुई मनी तुम्हारी ही है। गब्बर ने तुम्हें मारकर उसे हासिल की थी। अब तुम इस बात का बदला लो और उस गब्बर को मारकर अपना जादुई मनी वापस हासिल कर लो। यह सुनकर सिम्बा को कुछ समझ नहीं आता कि वो कालिया की बातों पर विश्वास रखे या नहीं। तब कालिया सिम्बा को एक गुफा के अंदर ले जाता है जहां उसका खून और हड्डियां होती है। तब जाके सिम्बा को उसके पिछले जन्म की बातें याद आने लगती है। तब वो गुस्से से बौखला जाता है और कहता है, हाँ मुझे सब याद आ गया। काश उस दिन मैंने गब्बर को बचाया नहीं होता, लेकिन कोई बात नहीं, अभी भी मेरे पास वक्त है। मैं उस गब्बर को मारकर जादुई मनी को हासिल कर ही लूंगा। इस तरह से सिम्बा गुस्से से पागल होकर गब्बर को मारने जाता है। तब कालिया खुश होकर अपने मन ही मन में सोचता है, हाँ पहले गब्बर को सिम्बा मारे और बाद में मैं सिम्बा को।
मेरा प्लान तो कामयाब हो जाएगा। उधर सिम्बा गुस्से से गब्बर के पास जाता है। सिम्बा का गुस्से वाला रूप देखकर वो सब समझ जाता है। गब्बर बात करने की कोशिश करता है, पर सिम्बा उसे बात नहीं करने देता और उस पर मारने के लिए टूट पड़ता है। तभी वहां उसका बेटा आता है। वो आंखों से अंधा था। तब वो कहता है, मत मारो मेरे पिताजी को, उनके किए की सजा उन्हें कब की मिल गई है, छोड़ दो उन्हें। ये सुनकर सिम्बा रुक जाता है। तभी गब्बर कहता है, ये मेरा बेटा है सिम्बा, मैं जादुई मनी से जादुई शक्तियां हासिल करना चाहता था। उसी लालच में मैंने तुम्हें मारा और वो जादुई मनी हासिल की, लेकिन इस बात की बहुत बड़ी सजा मुझे मिल गई है। गब्बर की ये बात सुनकर सिम्बा चौंक जाता है और वो पूछता है, तुम्हें उसकी सजा मिल गई, मतलब क्या है तुम्हारा, साफ साफ कहो। जादुई मनी की वजह से मेरी बीवी और बेटी दोनों पुतले बन गए और मेरा ये बेटा अंधा हो गया। तब से मैं जादुई मनी को कालिया जैसे शैतानी शेर से बचा कर रखा हूं। सिम्बा, चाहे तो तुम अब जादुई मनी अपने पास रख लो, लेकिन उस कालिया के बहकावे में मत आओ। ऐसा कहकर गब्बर सिम्बा को उस जादुई मनी के पास ले जाता है। वहां पर गब्बर की बीवी और एक बेटी पुतले बने सिम्बा देख लेता है, जिस वजह से सिम्बा को गब्बर पर यकीन हो जाता है। लेकिन तभी शैतानी शेर वहां जाकर जादुई मनी उठाने की कोशिश करता रहता है। तब जादुई मनी की रोशनी से कालिया जलकर खाक हो जाता है। उस दिन के बाद सिम्बा और गब्बर दोनों मिलकर उस जादुई मनी की रक्षा करते हैं और दोनों खुशी से रहने लगते हैं।
हिरन माँ का बेटा कुत्ता। एक घने जंगल में सोनी नाम की एक गर्भवती कुतिया रहती थी। उसने चार प्यारे से बच्चे को जन्म दिया था, जिनमें से एक बहुत ही अनोखा था। वो अनोखा इसलिए था कि वो लाल रंग में था। सोनी अपने चारों बच्चों को देखकर बहुत खुश होती है। वो उनका बहुत ही अच्छे से ख्याल रखती थी। वो उन्हें वक्त पर खाना देती थी, उनके साथ खेलती थी। सब कुछ बहुत ही अच्छे से चल रहा था। एक दिन सोनी अपने बच्चों के साथ आंख में चोली खेल रही थी। चारों बच्चे अलग अलग जगहों पर छुपे थे। सोनी का लाल रंग का बच्चा झाड़ियों में जाकर छुपा देता है। इधर सोनी बच्चे को ढूंढ रही थी। कहाँ है मेरे प्यारे बच्चे, कोई दिखाई क्यों नहीं दे रहा?
मेरा सोना, मेरा हीरा, मेरा लाल, कहाँ हो तुम? यूं सोनी आवाज देते हुए ढूंढ रही थी कि इधर लाल कुत्ता मन ही मन खुश हो रहा था।
माँ, मैं तुम्हारे हाथ नहीं आऊंगा, पकड़ सको तो पकड़ लो।
यूं वो मजे ले रहा था कि अचानक से सोनी की जोर से चिल्लाने की आवाज आती है।
माँ मुझे बाहर लाने का प्लान बना रही होगी, पर मैं नहीं आने वाला।
थोड़ी देर बाद बाकी तीनों बच्चों की आवाज आती है। लाल कुत्ता उनकी आवाजें सुनकर डर जाता है और वो झाड़ियों में से छुपकर देखता है। वो देखता है कि एक खूंखार बाघ उसकी माँ को मारकर खींचते हुए ले जा रहा था। ये देख वो डर के मारे सिसकते रह जाता है। वो ना तो मदद के लिए चिल्ला पा रहा था और ना ही उन झाड़ियों से बाहर आ पा रहा था। ऐसे ही सारा दिन और सारी रात बीत जाती है। अगले दिन सुबह एक हिरन उधर से गुजर रही थी। हिरन झाड़ियों में हुई आहट को देख लेती है। वो झाड़ियों के करीब जाती है। झाड़ियों में छुपा लाल कुत्ते का बच्चा हिरन के आगे आने की आहट सुनकर और भी डर जाता है और वो सोचता है कि वो खूंखार बाघ उसे खाने के लिए उसके करीब आ रहा है और वो डर के मारे जोर जोर से रोने लगता है। हिरन उस बच्चे पर से झाड़ियों को हटाती है। लाल कुत्ता बहुत ही डरा हुआ था। जैसे ही वो हिरन को देखता है वो बेहोश हो जाता है। थोड़ी देर बाद तो वो देखता है कि हिरन उसके सामने खड़ी थी। बेटा डरो मत, मैं तुम्हें कुछ नहीं करूंगी। तुम कौन हो, यहाँ क्या कर रहे हो बेटा, और तुम्हारी माँ कहाँ है? ये सुनकर लाल कुत्ता फूट फूट कर रोने लगता है और सारी आप बीती और सारी बात हिरन को बताता है। ये सुनकर हिरन के आंखों में आंसू आ जाते हैं। वो लाल कुत्ते से कहती है, बेटा रो मत, होनी को कौन टाल सकता है। देखो आज से मैं माँ हूँ तुम्हारी, मैं तुम्हारी देखभाल करूंगी। मैं तुम्हें कभी भी कोई भी कमी महसूस नहीं होने दूंगी। तुम बहुत ही लाल रंग के हो ना, इसीलिए आज से मैं तुम्हें लाली कहकर बुलाऊंगी। चलो बेटा मेरे साथ मेरे घर चलो। ये कहकर हिरन लाली को लेकर अपने घर जाती है। हिरन के भी दो बच्चे थे जो घर पर अपनी माँ का इंतजार कर रहे थे। जैसे ही वो लाली को देखते हैं वो अपनी माँ से कहते हैं, माँ, माँ, ये कौन है? यहाँ क्यों आया है माँ? बेटा, इसका नाम लाली है। ये आज से हमारे साथ यही रहेगा। तुम तीनों अच्छे भाइयों की तरह मिलजुल कर रहना, समझे ना? यूं हिरन लाली को अपने बच्चों के साथ साथ पाल पोस कर बड़ा करती है। दिन बीत गए, लाली अब बड़ा हो चुका था। हिरन के बच्चे और लाली मिलजुल कर सगे भाइयों की तरह रहते थे। एक दिन हिरन के बच्चे और लाली जंगल में घूम रहे थे कि तभी लाली की नजर बाघ पर पड़ती है, जिसने उसकी माँ और भाइयों को मार डाला था। बाघ को देखते ही लाली हिरन के बच्चों से कहता है,
अरे भागो भागो, देखो बाघ हमारी ओर ही आ रहा है।
ये कहकर लाली और हिरन के बच्चे वहां से भागने लगते हैं। बाघ भी उनके पीछे पड़ा था। लाली भागते भागते एक गुफा में चला जाता है। गुफा में एक बूढ़ा भालू बैठा था। तब लाली भालू से कहता है,
भालू चाचा, मेरी मदद करो, वो बाघ मेरे भाइयों को मार डालेगा। उसने पहले भी मेरी माँ और भाइयों को मार डाला था। मैं अभी बहुत छोटा हूँ और कमजोर हूँ, मैं उस बाघ का सामना नहीं कर सकता, मेरी मदद करो।
लाली, डरो मत, मैं तुम्हें सबसे बड़े कुत्ते में बदल दूंगा, फिर तुम उस बाघ से अपना बदला ले लेना।
ये कहकर भालू लाली को एक बड़े लाल कुत्ते में बदल देता है। लाली बूढ़े भालू का धन्यवाद करता है और बाघ के पास जाता है। इधर बाघ हिरन के बच्चे पर हमला करने ही वाला था कि लाली भौंकते हुए बाघ पर टूट पड़ता है। बाघ इतने बड़े कुत्ते को देखकर घबरा जाता है। उसकी ताकत लाली के सामने कमजोर पड़ जाती है और वो बुरी तरीके से घायल हो जाता है और मर जाता है। जैसे ही बाघ मरता है, लाली अपने पुराने कद में आ जाता है और फिर से अपनी माँ हिरन और उसके बच्चों के साथ खुशी खुशी जीवन गुजारने लगता है।
और हाँ, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करें। Thank you for watching.